तो दोस्तों बात करेंगे Schneider drive part two video की। इससे पहले मैंने जो यूट्यूब पर वीडियो डाली थी श्नाइडर ड्राइव पार्ट वन, उस वीडियो के अंदर मैंने आपको ये बताया था कि ड्राइव मोटर के आरपीएम कम करने के लिए उस मोटर की वोल्टेज को कम नहीं करती, बल्कि फ्रिक्वेंसी को कम करती है, जिसकी वजह से मोटर के आरपीएम यानी कि मोटर की स्पीड कम हो जाती है। दोस्तों जो मेरे पास ड्राइव है उसका ये मॉडल नंबर है ए टी वी तीन सौ दस और ये एक एच पी तक की मोटर के लिए ड्राइव है। तो दोस्तों आपको पता है कि अगर किसी मोटर को चलाना पड़ता है तो हमें उसके लिए एक स्टार्टर की ज़रूरत पड़ती है और स्टार्टर में लगता है एक कॉन्टैक्टर, एक थर्मल ओवरलोड रिले और तीन पोल की एमसीबी। लेकिन अगर ड्राइव को मोटर के साथ लगाना है तो उसके लिए आपको एक थ्री पोल की एमसीबी की ज़रूरत पड़ेगी और उसके बाद वहाँ पर तीनों फेस आएँगे और वही तीनों फेस उठकर सीधा ड्राइव के अंदर चले जाएँगे। जी हाँ, एक तीन पोल की एक एमसीबी लगेगी और वहाँ से उठकर सीधा ये देखिए आर वाई बी इनपुट तीन फेस और आउटपुट की ये तीनों तारें सीधा मोटर पर चली जाएँगी। तो दोस्तों जैसे ही तीनों फेस इस ड्राइव के अंदर आएँगे तो जहाँ पर ये प्लस चौबीस लिखा हुआ है यहाँ पर डीसी चौबीस वोल्ट आने शुरू हो जाएँगे और ऊपर फाइव वी मतलब कि पाँच वोल्ट डीसी। तो ये प्लस चौबीस वोल्ट है, ये सारा खेल चौबीस वोल्ट का ही है ड्राइव का। अब पहले तो हम ये बताऊंगा कि जैसे ही चौबीस वोल्ट को एल आई वन के साथ डायरेक्ट जोड़ देते हैं तो उससे क्या होगा, मोटर क्लॉकवाइज दिशा में घूमनी शुरू हो जाएगी। ये देखिए क्लॉकवाइज दिशा में मोटर घूमनी शुरू हो जाएगी। लेकिन अगर मैं यही 24 वोल्ट डीसी उठाकर एल आई टू पर लगा देता हूँ तो उससे क्या होगा, मोटर ठीक उल्टी दिशा में घूमनी शुरू हो जाएगी। जी हाँ, मोटर ठीक उल्टी दिशा में घूमनी शुरू हो जाएगी। अब तो दोस्तों आपको समझ में आ गया कि एल आई वन फॉरवर्ड दिशा में मोटर को क्लॉकवाइज दिशा में घुमाने के लिए और एल आई टू मोटर को रिवर्स यानी कि उल्टा घुमाने के लिए है। अब बात आती है कि जो ये एल आई थ्री है और एल आई फोर है ये क्या है। पहले एल आई थ्री की बात करेंगे दोस्तों। अगर 24 वोल्ट को हम एल आई थ्री के साथ जोड़ देते हैं तो उससे मोटर के आर पी एम ये बढ़ जाते हैं, यानी कि मोटर की अगर स्पीड को बढ़ाना हो ड्राइव के थ्रू तो 24 वोल्ट एल आई थ्री पर हम 24 वोल्ट देंगे और ये जीरो से 50 हर्टेज ड्राइव शो करेगी, ना कि ड्राइव के अंदर लिखा हुआ आएगा भी इतने आर पी एम बढ़ गए हैं, बस ये लिखा आएगा भी 10 20 30 एच जेड ए ऐसा लिखा हुआ आएगा। लेकिन अगर मैं 24 वोल्ट को एल आई फोर के साथ जोड़ देता हूँ तो उससे मोटर की स्पीड कम होनी शुरू हो जाएगी।
तो दोस्तों, शुरू में तो मोटर को चलाने के लिए हमें ये प्लस चौबीस वोल्ट डीसी वोल्ट हैं, ये पहले एल आई वन पर देने पड़ेंगे, जिससे मोटर चलनी शुरू हो जाएगी। लेकिन अगर मोटर की स्पीड कम ज़्यादा करनी है, मोटर की स्पीड अगर ज़्यादा करनी है, तब तो हमें चौबीस वोल्ट एल आई थ्री पर देने पड़ेंगे। लेकिन अगर हमें मोटर के आरपीएम कम करने हैं, मोटर की स्पीड कम करनी है, तो ये 24 वोल्ट एल आई फोर पर हमें देने पड़ेंगे, जिससे मोटर के आरपीएम कम होने शुरू हो जाएंगे। अब दोस्तों ठीक यही बात ए बी बी की ड्राइव पर भी लागू होती है। जी हाँ, ए बी बी के कनेक्शन में ज़रा थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ मैं आपको। इसमें ग्राउंड और कॉमन को तो शॉर्ट कर दिया जाता है लूप बनाकर। ये देखिए यहाँ पर 24 वोल्ट लिखे हुए हैं, जैसे ही तीनों फेस इस पर आएंगे 24 वोल्ट आने शुरू हो जाएगा। ये डी आई वन से मोटर फॉरवर्ड दिशा में, क्लॉकवाइज दिशा में घूमेगी और रिवर्स के लिए क्या, क्या है, जैसे ही हम 24 वोल्ट को डी आई टू पर देंगे तो उससे मोटर रिवर्स यानी कि उल्टी दिशा में घूमनी शुरू कर देगी। अब अगर हमें मोटर के आरपीएम यानी कि मोटर की स्पीड को बढ़ाना है तो 24 वोल्ट को हम डी आई थ्री पर देंगे, जिससे मोटर के आरपीएम बढ़ने शुरू हो जाएंगे, यानी कि फ्रिक्वेंसी बढ़नी शुरू हो जाएगी, जिससे कि आरपीएम बढ़ेंगे, मोटर की स्पीड बढ़ जाएगी। लेकिन अगर मोटर के आरपीएम आपको कम करने हैं तो उसके लिए आपको 24 वोल्ट को डी आई फोर पर देना होगा, जिससे मोटर के आरपीएम कम हो जाएंगे। तो दोस्तों ए बी बी की ड्राइव के अंदर भी आरपीएम लिखे हुए नहीं आएंगे, बल्कि 50 एच जेड ऐसे लिखा आएगा, यानी कि फ्रीक्वेंसी लिखा आएगा। जीरो से लेके जैसे 10, 20, 30, 25, 50 ऐसे एच जेड यानी कि फ्रीक्वेंसी लिखा हुआ आएगा। जैसे जैसे ये फ्रीक्वेंसी शो करेगा, अभी इसकी फ्रीक्वेंसी इतनी है, फ्रीक्वेंसी अगर कम है तो मोटर के, मोटर की स्पीड भी कम होगी, फ्रीक्वेंसी अगर पूरी है तो मोटर फुल स्पीड में चलेगी। एक बात याद रखना दोस्तों कि ड्राइव मोटर के आरपीएम कम कर सकती है, ना कि आरपीएम बढ़ा सकती है। अगर हम इसे किसी मोटर पर लगाते हैं और उस मोटर के आरपीएम 1400 हैं तो ये फुल स्पीड में 1400 आरपीएम तक ही उस मोटर को चला सकती है, ना कि ड्राइव से हम 1500 या 2000 आरपीएम कर सकते हैं उस मोटर के। ऐसा नहीं हो सकता, मोटर की स्पीड हम सिर्फ कम कर सकते हैं ड्राइव से।